आप सबका स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज हम पढ़ेंगे क्लास 10th की मैथ्स एक्सरसाइज नंबर 8.1। 8.1 का फिफ्थ क्वेश्चन। यदि सेक थीटा बराबर 13/12 हो तो अन्य सभी त्रिकोणमिति अनुपात परिकलित कीजिए। तो हल सेक थीटा बराबर 13/12, तो सेक थीटा का अनुपात होगा कर्ण बटा आधार। तो इसमें कर्ण का वैल्यू हो जाएगी 13 और आधार की वैल्यू हो जाएगी 12। तो सबसे पहले हम समकोण त्रिभुज बनाएंगे। ये 90 डिग्री हो जाएगा। अब थीटा, ये थीटा हो जाएगा। अगर आप सी को भी थीटा माने तो मान सकते हैं और ए को भी मानना हो तो मान सकते हैं। तो थीटा के सामने वाला लंब 90 डिग्री के सामने वाला कर्ण, तो कर्ण हो जाएगा 13, थीटा के सामने वाला लंब, और ए भी हो जाएगा आधार, तो आधार हो जाएगा 12। तो हमें लंब ज्ञात करना है BC, तो इसमें पाइथागोरस प्रमेय यूज करेंगे। AC का स्क्वायर बराबर AB का स्क्वायर प्लस BC का स्क्वायर। AC का स्क्वायर हो जाएगा 13 का स्क्वायर बराबर AB का स्क्वायर हो जाएगा 12 का स्क्वायर प्लस BC का स्क्वायर। BC हमें फाइंड करनी है। तो 13 का स्क्वायर हो जाएगा 169, 12 का स्क्वायर हो जाएगा 144 प्लस BC का स्क्वायर। 169 माइनस ये इस साइड जाएगा तो 144 बराबर BC का स्क्वायर। 169 में से 144 को माइनस करेंगे तो पीछे बचेगा 25 BC का स्क्वायर।
यहाँ पे BC पे स्क्वायर हटा देंगे तो यहाँ पे हो जाएगा 25 पे स्क्वायर रूट, और 25 5 का स्क्वायर रूट होता है तो 5 हो गया, तो BC आ गई 5। अब हमें इसमें बोला गया है कि अन्य सभी त्रिकोणमिति के अनुपात परिकलित कीजिए, मतलब कि सेक थीटा का तो दिया हुआ है, इसलिए हमें दूसरे सारे अनुपात हमें ज्ञात करने हैं। तो सबसे पहले हम ज्ञात करेंगे साइन थीटा का अनुपात। तो साइन थीटा का अनुपात होता है लंब बटा कर्ण। लंब हो जाएगा BC क्योंकि थीटा के सामने है BC, और कर्ण हो जाएगा AC। तो BC है 5 और AC है 13। अब हम करेंगे कॉस थीटा। कॉस थीटा का अनुपात होता है आधार बटा कर्ण। आधार हो जाएगा AB और कर्ण हो जाएगा AC। Tan theta का अनुपात होता है लंब बटा आधार। लंब हो जाएगा BC और आधार हो जाएगा AB। BC होगा 5 बटा AB हो जाएगा 12। कोसेक थीटा का अनुपात होता है कर्ण बटा लंब। कर्ण हो जाएगा AC और लंब हो जाएगा BC, 13/15।
सूर्यकोटि संप्रभा।
कॉट थीटा का अनुपात हो जाएगा आधार बटे लंब।
मम्मी बोलते दादा बोले तो
आधार हो जाएगा AB
मन तो
और लंब हो जाएगा BC। AB की वैल्यू हो जाएगी 12 और BC की वैल्यू हो जाएगी 5। तो हमने सारे अनुपात ज्ञात कर लिए और ये क्वेश्चन हो गया कंप्लीट और ये आ गया आंसर। Thank you.